This news is sponsored by Prem Timber Merchant Sunni. तीर्थन घाटी गुशैनी बंजार इंस्टीट्यूट फॉर सोशल डेमोक्रेसी संस्थान दिल्ली द्वारा जिला कुल्लू की तीर्थन घाटी के बठाहड़ में स्थानीय लोगों के लिए 27 जुलाई से 29 जुलाई तक तीन दिवसीय क्षेत्रीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। ये एक आवासीय कार्यशाला थी जिसमें यहाँ के करीब 30 प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया, जिसमें अधिकतर स्कूली छात्रा छात्राएँ शामिल रहे। सोमवार को बठाहड़ में इस कार्यशाला का समापन हो गया है। इस तीन दिवसीय कार्यशाला में आईएसडी संगठन दिल्ली की ओर से हिमाचल के फील्ड कोऑर्डिनेशन तेज सिंह ठाकुर, पूर्णचंद, मोहर सिंह और सुरिता ठाकुर आदि विशेष रूप से मौजूद रहे, जिन्होंने बखूबी तौर से इस आवासीय शिविर का संचालन करके प्रतिभागियों का ज्ञान वर्धन किया। इस कार्यशाला में विभिन्न सत्रों के दौरान प्रतिभागियों ने अपनी अपनी स्थानीय साझी विरासत को चिन्हित किया और उनके बनने की प्रक्रिया और उपयोगिता भी समझी। तो क्या है हमारी सांझी विरासतें? सांझी मतलब सबकी और विरासतें जो हमें समाज का हिस्सा होने के नाते पीढ़ी दर पीढ़ी मिल रही है। हिमाचल प्रदेश का अधिकांश क्षेत्र पहाड़ी है, जिसे देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ की संस्कृति, बोली, भाषा, खान पान, पहनावा, हस्तशिल्प, खेती किसानी, लोकगीत, लोक नृत्य, प्राकृतिक संसाधन, जैव विविधता, अनूठी देव परंपराएँ और रस्मों रिवाज हमें एक साझी विरासत के रूप में मिले हैं। इनमें से कुछ विरासतें अब विलुप्त होने के कगार पर पहुँच चुकी है, जबकि कुछ विरासतें अभी तक जीवंत है। सामाजिक लोकतंत्र के लिए संस्थान संगठन दिल्ली से हिमाचल प्रदेश के फील्ड कोऑर्डिनेटर तेज सिंह ठाकुर ने बताया कि हमारी इन साझी विरासतों को शांति, सद्भाव और आपसी भाईचारा बनाए रखने के लिए बचाए जाना जरूरी है। इन्होंने बताया कि कुछ सकारात्मक साझी विरासतें समाज के हर संप्रदाय को आपस में जोड़े रखती है, जबकि कुछ नकारात्मक विरासतें समाज को तोड़ने का काम करती है, जिसमें छुआछूत भी है। इन्होंने कहा कि सकारात्मक साझी विरासतों के महत्व और उपयोगिता को देखते हुए इनके संरक्षण, संवर्धन और मजबूती के लिए हम सभी को एकजुट होकर क्षेत्रीय स्तर पर साझे प्रयास करने होंगे। अपने समाज को सही दिशा में लेकर जाना हम सब की साझी जिम्मेदारी है, जिसके लिए भारतीय संविधान भी हमें रास्ता दिखाता है। इस दरमियान साझी विरासतों को तोड़ने वाले कारकों और शक्तियों पर भी चिंतन मंथन किया गया। इस कार्यशाला में बतौर अतिथि वक्ता मौजूद रहे मोहर सिंह ठाकुर ने पर्यावरण से जुड़ी साझी विरासतों के संरक्षण, आजीविका, जहर मुक्ति खेती, संस्कृति से जुड़ी साझी विरासतों का हमारे जीवन पर प्रभाव और महत्व आदि विषयों पर प्रतिभागियों का ज्ञान वर्धन किया। इन्होंने सामाजिक कुरीतियों, बाल विवाह, महिलाओं में मासिक धर्म से जुड़ी भ्रांतियां, जाति प्रथा आदि विषयों पर भी अपने महत्वपूर्ण सुझाव और विचार रखे। इन्होंने बताया कि इस दौरान प्रतिभागियों ने समाज में तनाव और टकराव पैदा करने वाले विभिन्न कारकों और ताकतों को जानने का प्रयास किया गया।
है जी। बाकी तो आप लोगों की मर्जी है कि भाई आप क्यों नहीं जुड़ना चाहते हैं, जुड़ना चाहते हैं, जो अलग मामला है, मगर उसमें है।
इसके साथ ही समूह चर्चा के माध्यम से तनाव और टकराव को रोकने के लिए सांझी विरासत से विभिन्न पहलुओं पर विस्तार से चर्चा, परिचर्चा और मंथन हुआ।
फिर जो है जैसे ओकेजन जो है, जैसे राजस्थान की, राजस्थान की तो ठीक है।
इस दौरान सांझी विरासतों के सकारात्मक और नकारात्मक प्रभाव पर भी प्रतिभागियों ने ग्रुप वाइज अपनी अपनी प्रस्तुति पेश की है।
ओकेजन जो है हमारे जो है, जब हमारे पंद्रह अगस्त है, ये हमारे पूरे देश का सांझी विरासत है, छब्बीस जनवरी है, वो हमारे पूरे देश की है, फागुन का तो आपने भी पता।
तीर्थन घाटी से आईएसडी संगठन के क्षेत्रीय कोऑर्डिनेटर पूर्ण चन्द ठाकुर ने बताया कि भारत में सामाजिक लोकतंत्र के लिए संस्थान एक गैर सरकारी संगठन है, जो सामाजिक लोकतंत्र, समाजवाद और प्रगतिशील राजनीति जैसे मुद्दों पर कार्य करता है।
और उससे पहले जैसे हमारे खेल हैं, है कबड्डी है, जो राष्ट्रीय खेल है हमारा, तो आजकल तो ओलंपिक शुरू हो गई है, तो इसलिए जो है वो है।
इन्होंने बताया कि आईएसडी मानव विकास और मानवाधिकारों की गरिमा पर आधारित एक धर्मनिरपेक्ष और लोकतांत्रिक समाज के निर्माण का सपना दिखता है।
जो लोग होते हैं, जो हमारे समाज के लोग होते हैं, वो सोचते हैं कि यही जातिवाद आया इसके साथ नाना नाना ऐसा वैसा होता है।
पूर्ण चन्द ठाकुर ने बताया कि सांझी विरासतों का सही प्रयोग करके हम सामाजिक विकास और एकता में अपना योगदान कर सकते हैं।
और और होता है ज़मीन के पीछे भी होता है। एक भाई सोचता है कि मेरे को ज़्यादा ज़मीन मिलनी चाहिए, दूसरा सोचता है जब बंटवारा हो जाता है, एक सोचता है कि नहीं इसको अच्छी ज़मीन मिली और मेरे को मेरे को ना थोड़ी ख़राब क्योंकि सब लोगों थाली में ज़्यादा हिस्सा है और अपनी थाली में कम हिस्सा है।
इन्होंने बताया कि समाज में अच्छी परंपरा को बढ़ावा देना चाहिए, जबकि गलत परंपरा का विरोध करना चाहिए। mynettv के लिए तीर्थन घाटी कुल्लू से परसराम भारती की रिपोर्ट। ओम क्रिएशन सुन्नी और reputed house for readymade garments. आपके शहर सुन्नी में readymade garments, lehenga choli, ladies fancy suit, धातु रेस्ता, कोट पैंट शेरवानी व किड्स वेयर, फैंसी ड्रेस के लिए मशहूर दुकान, नजदीक किरण ज्वेलर्स सुन्नी शिमला। बस एक बार सेवा का मौका जरूर दे।